नमस्ते, welcome back to Foodopathy. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ क्रिस्पी instant oats dosa की रेसिपी। साथ ही मैं शेयर करूँगी दो मज़ेदार चटनी जिसे आप बनाएंगे ईज़िली अवेलेबल इंग्रेडिएंट्स के साथ। और अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करिएगा। oats dosa बनाने के लिए मैं ले रही हूँ एक cup rolled oats. Oats vitamins, minerals और फाइबर से भरपूर होती है, तो आज इससे हम बनाएंगे एक healthy dosa. मैंने इसे एक बड़े से बोल में ट्रांसफ़र कर दिया। इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसे हल्का सा हम वॉश कर लेंगे, इस तरह से हाथों से रगड़ते हुए, बहुत कस के नहीं रगड़ना। और ये देखिए पानी जिसका मिल्की हो गया, इसे हम फेंक देंगे। मैंने इसका पानी पूरा स्ट्रेन कर दिया। अब इसमें डाल देंगे वन फोर्थ कप सूजी। अब इसमें पानी डाल के इसको सोक करने के लिए रख देंगे पंद्रह से बीस मिनट के लिए। पानी हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, जहाँ तक हमारा oats है उससे वन फोर्थ इंच ऊपर तक पानी रखेंगे। पंद्रह मिनट हो चुके हैं और ये देखिए oats हमारा अच्छे से फूल गया है। इसमें पानी ज़्यादा नहीं बचा, इसे मैंने ग्राइंडर में ट्रांसफ़र कर लिया है। इसमें डाल देंगे करीब आधा इंच अदरक जिसे मैंने छोटा छोटा काट लिया, और दो हरी मिर्ची से दो टुकड़ों में कर लिया है। अब इसमें डाल देंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब इसमें ज़रूरत के हिसाब से पानी डाल के एक फ़ाइन पेस्ट रेडी कर लेंगे। और ये देखिए मैंने इसे पीस लिया है, एकदम फ़ाइन पेस्ट रेडी हो चुका है। अब इसे हम ट्रांसफ़र करते हैं एक बड़े से बोल में। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। अब इसमें डाल देंगे वन टेबलस्पून दही। ये बैटर में एक खट्टेपन का टेस्ट देता है, जैसा कि नॉर्मली डोसे के बैटर में होता है, जिससे हमारे डोसे का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब इसको हम अच्छे से बैटर में मिला लेंगे। बैटर की कंसिस्टेंसी हमें डोसे बैटर की तरह थिक रखनी है। अब इसको बनाने के लिए मैंने लिया है एक नॉन स्टिक तवा। इसे हल्का सा ग्रीस कर लेंगे और तवे की टेम्परेचर को एकदम लो रखेंगे। अब इस पर डाल देंगे बैटर और इसको डोसे की तरह फटाफट से घुमा देंगे, पर हाथ को एकदम हल्का रखते हुए हमें घुमाना है। और ये देखिए इसने बिल्कुल परफेक्ट शेप ले लिया है। इसका बैटर बहुत पतला हमें नहीं फैलाना। अब थोड़ा सा पकने के बाद इस पर किनारे से हम तेल डाल देंगे। अब हेल्दी बना रहे हैं तो बहुत ज़्यादा तेल तो नहीं लगाएंगे। वैसे अगर आप नॉन स्टिक पैन नहीं यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे थोड़ा सा तेल ज़्यादा लगेगा। और गैस की फ्लेम को हमें मीडियम रखना है। अगर आप हाई फ्लेम पे इसको कुक करेंगे तो ये क्रिस्पी नहीं बनेगा। और ये देखिए मेरा डोसा कितना क्रिस्पी बना है। अब इसको चलिए फोल्ड कर देते हैं। बहुत आराम से करेंगे वरना ये टूट जाएगा, इतना ज़्यादा क्रिस्पी है ये। तो लीजिए हमारा oats dosa रेडी हो गया है। अब यहाँ पे एक और टिप, दूसरा डोसा बनाने के पहले इस पे पानी के छींटे मार देंगे और उसे फटाफट से किसी साफ कपड़े से पोंछ देंगे। इससे हमारे तवे का टेम्परेचर लो हो जाएगा और जब हम बैटर डालेंगे तो वो स्टिक नहीं करेगा तवे पे। अब दूसरा डोसा भी वैसे ही बनाएंगे जैसे पहले बनाया था। पहले ग्रीस कर लिया, उसके बाद बैटर डाला, उसे अच्छे से स्प्रेड कर लिया। स्प्रेड करने के बाद उसे धीमे धीमे कुक होने देंगे। किनारे से थोड़ा सा तेल लगा देंगे।
अब यहाँ पे मेरे डोसे का कलर बहुत लाल नहीं होगा क्योंकि मैं ऑयल का यूज़ बहुत कम कर रही हूँ। अगर आप तेल का इस्तेमाल ज़्यादा करेंगे तो उसका कलर और भी ज़्यादा लाल और अच्छा आएगा। चलिए अब इसके लिए तैयार करते हैं दो मज़ेदार चटनी। तो सबसे पहले पैन में डाल देंगे आधा चम्मच तेल। तेल के गर्म होने के बाद इसमें डाल देंगे एक चम्मच तूर की दाल या अरहर की दाल और एक चम्मच उड़द की दाल बिना छिलके वाली। धीमी आंच पर लगातार चलाते हुए इसे भून लेंगे। जब इसमें से अच्छी सी खुशबू आनी शुरू हो जाएगी तब इसमें डाल देंगे हम तीन कली लहसुन की, एक इंच अदरक का टुकड़ा, तीन खड़ी लाल मिर्च, एक छोटा प्याज। अब इनको हम अच्छे से भून लेंगे। प्याज हमारा जब ट्रांसल्यूसेंट हो जाएगा तब इसमें डाल देंगे एक मीडियम साइज़ का टमाटर। अब टमाटर को हमें तब तक पकाना है जब तक ये वो सॉफ्ट ना हो जाए। अब यहाँ पे डाल देंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग और इसे अब हमें अच्छे से कुक कर लेना है। तो ये देखिए टमाटर यहाँ हमारे सॉफ्ट होने शुरू हो गए हैं। गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद इसे मिक्सर ग्राइंडर के जार में मैंने ट्रांसफ़र कर दिया है। अब ज़रूरत के हिसाब से इसमें पानी डालेंगे और एक थिक फाइन पेस्ट जैसा पीस लेंगे। तो हमारी चटनी तैयार हो गई। अब इसके लिए तैयार करेंगे तड़का। तो पैन में करीब आधा चम्मच तेल डाल देंगे। तेल के गर्म हो जाने के बाद इसमें डाल देंगे आधा चम्मच राई। राई के तड़कने के बाद इसमें डाल देंगे हम करी पत्ता करीब सात से आठ पत्ती और इसको हल्का सा चला देंगे। हल्की सी लाल मिर्च पाउडर और गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको डाल देंगे हम चटनी के ऊपर। तो लीजिए हमारी चटपटी तीखी चटनी तैयार हो गई है oats dosa के लिए। तड़के को चटनी में मिला देंगे जिससे उसका फ्लेवर अंदर तक चटनी में मिल जाए। चलिए अब तैयार करते हैं कम तीखी चटनी। इसके लिए लेंगे दही वन थर्ड कप। दही बिल्कुल भी खट्टी नहीं होनी चाहिए और वन थर्ड कप रोस्टेड मूंगफली। मैंने इसे तवे पे बिना किसी तेल के रोस्ट कर लिया और उसके छिलके निकाल दिए थे। अब इसमें डाल देंगे एक इंच अदरक, साथ में डाल देंगे दो हरी मिर्च, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब इसे मैंने मिक्सर ग्राइंडर के जार में ट्रांसफ़र कर लिया। इसे पीस लेंगे और फाइन पेस्ट रेडी कर लेंगे। अब इसके लिए भी तड़का तैयार करते हैं। तो तड़के पैन में लेंगे आधा चम्मच तेल। अब गर्म तेल में डाल देंगे आधा चम्मच राई। राई के तड़कने के बाद डाल देंगे करी पत्ता करीब सात से आठ और इसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच हींग, जो बहुत ही अच्छा फ्लेवर इसको देता है। गैस की फ्लेम को फटाफट से बंद कर देंगे और इसे डाल देंगे चटनी के ऊपर। अब यहाँ भी तड़के को हम हल्का सा चटनी में मिला देंगे जिससे इसकी खुशबू अंदर तक भिन जाए। और ये देखिए हमारी मज़ेदार चटनी तैयार हो चुकी है। चलिए आइए प्लेटिंग करते हैं अपने healthy dosa की। तो ये हमारा crispy oats dosa आ गया है प्लेट में, साथ में ये हमारी तीखी चटनी और कम तीखी चटनी।
तो ये देखिए हमारा डोसा यहाँ कितना क्रिस्पी बना है। इसे एंजॉय करिए तीखी चटनी के साथ जो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनी है, एकदम स्पाइसी, और साथ में कम तीखी चटनी जो हमने मूंगफली से बनाई है। और अगर आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करिएगा।